हेलो किसान भाइयों, आप जो ये देख रहे हैं, हम आपको जानकारी देने वाले हैं कि फूल गोभी का नर्सरी किस तरह तैयार करें। तो इसे तैयार करने के लिए सबसे पहले आपको छः इंच ऊंची मिट्टी का बेड तैयार करना है और उस पर पानी डाल देना है और खुरपी से धीरे धीरे मिट्टी मिट्टी को भुरभुरी कर लेनी है। मिट्टी आपका जितना भुरभुरा होगा, नर्सरी आपका उतना ही अच्छे तरीके से तैयार होगा। तो आप देख पा रहे हैं छः इंच का ऊंचा बेड बना दिया है और उसको इस तरह प्लान करना है कि कहीं भी पानी लगे नहीं, नहीं तो पानी लगने से क्या होता है कि आपका नर्सरी ख़राब भी हो सकता है। कहीं पानी लगेगा, कहीं नहीं लगेगा, तो कहीं ऊंचा हो जाएगा, कहीं नीवा हो जाएगा। और जब बेड तैयार हो जाए तो आप इस तरह लकीर खींच खींच करके उसमें एक एक करके बीज डालें, जो कि एकदम एक्यूरेट जगह पे सीधी लाइन में हो। सीधी लाइन में होने का फ़ायदा ये है कि गाछ से गाछ की दूरी अच्छी रहेगी तो आपका पौधा स्वस्थ होगा। इसलिए हमने पूरी क्यारी में लाइनिंग कर डाली है, उसमें बीज भी दे दिया है, आप देख पा रहे होंगे, देखिए। और इसमें हम डाल रहे हैं, देखिए किस तरीके से डालते हैं। ये देखिए, एक एक करके डालना है, बीच से बीच की दूरी भी कम से कम एक इंच हो। देखिए आपको दिखा रहे हैं हम, ये देखिए कम से कम एक इंच की होनी चाहिए, जिससे आपका पौधा स्वस्थ होगा। और हमने तीन वैरायटीज का इसमें है, सैमनीज का लिया है, ये सैमनीज का फूल गोभी है और बंधा गोभी जो है आपको देख रहे हैं कि माइको का है। और वो तीन पॉकेट जो है उसमें एक दूसरा उसको हम नहीं डाले हैं, वो पॉलीथीन ऐसे पड़ा हुआ था। दो दो ही पॉकेट हम डाले हैं जो कि सैमनीज का दोनों पॉकेट है। अब देखिए हमने जब बीज डाल दिया तो उसमें पानी का स्प्रे करके पॉलीथीन ऊपर से डाल दिया है, ताकि अगर बारिश हो तो हमारा नर्सरी ख़राब ना हो, इसलिए हमने पॉलीथीन डाल रखा है। और जहाँ छोटा-छोटा बीज हुआ तो उसको अंकुरण हुआ तो पॉलीथीन हटा देना है, सिर्फ नेट को रहने देना है। नेट रखने से फ़ायदा ये होगा कि कीड़े नहीं लगेंगे आपके नर्सरी में। आप देखिए हमने पॉलीथीन हटा दिया है, लेकिन नेट यानी कि जाल रहने दिया है, जाल को नहीं हटाया है, क्योंकि जाल अगर हट गया तो छोटे-छोटे कीड़े घुस जाएंगे और कीड़े घुस जाएंगे तो वो काटेंगे पौधे को। अब देखिए कितना अच्छा हमारा नर्सरी तैयार हुआ है, अब देख, देख ही रहे हैं, देखिए कितना स्वस्थ नर्सरी है, पौधे जो हैं एकदम स्वस्थ लग रहे हैं। तो चलिए हम खेत तैयार कर चुके हैं। अब खेत में देखिए क्यारी बन रही है। क्यारी बनाने का फ़ायदा ये होता है क्यारी के बगल में एक नाला बन जाता है। नाले की सहायता से हम पानी का नाला है ये, बीच में एक आल टाइप का क्यारी बना दे रहे हैं और दोनों तरफ नाला है। नाला बनाने से फ़ायदा है इसमें। आप देखिए किस तरह नाला बना दिए हैं। अब ये किनारे वाला जो है वो नाला हो गया, ये नाला हो गया। नाला में अब पानी छोड़ेंगे जो कि पटाने में काम आता है, पटवन देने में काम आता है गोभी के पौधे के पास। तो ये देखिए नाला तैयार हो गया है। जब ये नाला तैयार हो जाएगा तब हम इसमें पौधे रोपण की स्थिति बनाएंगे। देखिए ये लकीर जो खींचा जा रहा है एक मापन, ये पंद्रह इंच के माप पे है। अभी हम खड़ा खींच रहे हैं, इसके बाद आड़ा खींचेंगे, मतलब कि एक लंबा खींच देंगे, उसके बाद एक चौड़ा खींच देंगे, तो एकदम समेकित हो जाएगा। पौधा के पौधे की दूरी और बेड से बेड की दूरी एकदम सेम हो जाएगा, जो रोपने में सहूलियत होती है। नहीं तो ऐसे रोपाई सही नहीं हो पाती और दूरी एडजस्ट सही से नहीं होती है। तो हम प्लेन एक्यूरेट बना रहे हैं इस पर। देखिए इस यंत्र की सहायता से हम पहले लंबा खींच दे रहे हैं और उसके बाद फिर चौड़ाई में खींच देंगे। और जिस मोड़ देखिए जहाँ पे दोनों लकीर मिल रहे हैं वहीं पे पौधा रोपना है, ताकि पौधे से पौधे की दूरी एकदम सेम रहे। देखिए ये खींचा हुआ हो रहा है। देखिए अब हम क्या करते हैं कि पौधे उखाड़ लेते हैं। पहले पौधे उखाड़ने के समय ये याद रखना है कि पौधे पे पहले पानी छिड़कना है, फिर पौधे को उखाड़ना है, नहीं तो जड़ में मिट्टी नहीं आएगी। ऐसे जड़ में अगर मिट्टी आती है तो पौधे स्वस्थ रहते हैं, ऐसे जड़ में मिट्टी नहीं आएगी अगर बिना पानी पटाए हम पौधा कबाड़ लेते हैं। तो पानी पटाने के बाद ही याद रखें कि पानी पौधा कबाड़ने से एक घंटे पहले हम उसमें पानी छींट दें, तभी पौधे को कबाड़ें, अन्यथा आपका पौधा ख़राब हो सकता है, सूख सकता है खेत में। देखिए कितना स्वस्थ पौधा है। तो चलिए अब पौधा हो गया तो इसकी रोपाई देखते हैं किस प्रकार हो रही है। देखिए रोपाई करने की उत्तम विधि है ये। देखिए पौधा आपको अंदर डालना है और इतना ही जोर से दबाना है कि पौधा नहीं टूटे, जोर से नहीं दबाना है, किसी तरह उसको दबा देना है सिर्फ। अगर जोर से दबाएंगे तो पौधा जो क्या होगा टूट जाएगा, पौधा टूट जाएगा तो फिर सूख जाएगा, तो ये घाटे का सौदा हो गया। तो इसलिए पौधे को हमको एकदम धीरे से दबाना है ताकि सिर्फ पौधा दब जाए, न कि टूटे नहीं। बस इस तरह रोपते जाना है और क्या करना है इसमें, और तो कुछ करना नहीं है, बस इसी तरह रोपाई कर देना है।
रोपते समय लेकिन ध्यान रखें कि जोर से दबाएँ नहीं, जोर से दबाने के बाद हम बताए हैं आपको कि पौधा टूट जाता है। देखिए कितने अच्छे से रोपाई हो रही है इसकी। देखिए लाइनिंग कितना अच्छा दिख रहा है। ये लाइनिंग के सुंदर दिखने और लाइनिंग रहने से दूरी भी अच्छी रहती है, सुंदर भी दिखता है खेत में लगा हुआ पौधा और इसमें गुड़ाई करने में भी अच्छा होता है, यानी खेत को कमाया जाता है पसने के खुरपी की सहायता से, वो भी ठीक रहता है। देखिए वो जो लाइन हम क्यारी बनाए थे नाला, उससे पानी पटाने में सुविधा होगी। देखिए जब रोपाई हो गई है तो अब पानी पटाना है, लेकिन रोपते समय ये ध्यान रखिए कि शाम के बेले में हो, दो बजे के बाद, चढ़ सुबह में नहीं रोपना है, दो बजे के बाद ही रोपना है। देखिए पानी पट रहा है। ये क्यारी बनाने का यही फ़ायदा है कि क्यारी में पानी छोड़ दिए, वो सारा खेत में पहुंच गया। अब ले पानी डब्बे में लेके, बाल्टी में लेके आराम से पटाते जाइए। देखिए अभी ये पौधा मुरझाया हुआ है, लेकिन जब सुबह में देखिएगा तो यही पौधा खिला हुआ नज़र आपको आएगा, क्योंकि अभी बेड से उठाया गया है तो इसका नमी तो गायब है। अब पानी डाल दिए हैं तो रात भर ये पौधा नमी लेगा और सुबह में खिल जाएगा। जो पौधा अगर मर गया तो एक दो, तो फिर से उसका रोपाई कर देना है। जहाँ पे मर जाएगा उस पौधे के जगह पे दूसरा पौधा ला के फिर रोप देना है। देखिए तो पौधा ध्यान दे देना है पानी पे कि अगर खेत में नमी हो तो शाम के समय से सुबह के टाइम में पटवन कर देना है, दो से तीन दिन। अगर नमी नहीं हो तो शाम सुबह दोनों पटवन करना होगा। इस तरह का ध्यान रखना होगा, नमी है या नहीं है, नमी के हिसाब से ही पटवन करना है। देखिए कितने अच्छे तरीके से पटा रहे हैं। कम से कम सौ से डेढ़ सौ ग्राम पानी डालना है एक पेड़ के पास। ऐसा नहीं कि थोड़ा थोड़ा दे दिए हो गया, नहीं, एक सौ से डेढ़ सौ ग्राम पानी एक पेड़ में देनी होगी। वो भी अगर नमी नहीं हो तो दिन में दो बार, शाम और सुबह दोनों। यदि अगर नमी हो खेत में तो एक टाइम काफ़ी है। देखिए पटवन हो रहा है। अब पटवन अगर हो जाए, पौधा लग जाए तो इसका एक बार खेत को चाल देना है, मतलब कि उसमें छोटे फावड़ा या खुरपी किसी भी सहायता से निराई गुड़ाई जिसको कहा जाता है वो कर देना है, ताकि खेत हल्का हो जाए। ये करने से वृद्धि अच्छी खासी होती है। ये कर देने के बाद जो है पौधे में वृद्धि हो जाती है। ये करने के बाद इसमें थोड़ा सा यूरिया छींट देना है। ये जब सूख जाए तो इसमें थोड़ा सा यूरिया छींट देना है।
और चार चार किलो यूरिया, दो किलो डीएपी, एक किलो पोटास दे के इसमें मिट्टी चढ़ा देना है। देखिए मिट्टी चढ़ा दिए हैं तो अब देखिए कैसा पौधा लग रहा है आपको। देखिए कितना सुंदर पौधा दिख रहा है। यही अगर सही से नहीं दीजिएगा खाद पानी तो ये सही पौधा नहीं होगा। अब देखिए कितना सुंदर पौधा दिख रहा है आपको। देखिए अभी जबकि इसमें फूल नहीं आया है, लेकिन पौधा देखिए कितना सुंदर है। पौधा जितना मजबूत होगा उसका फल भी उतना ही सुंदर और उतना ही बड़ा होगा। अगर पौधे में दम नहीं होगा तो फूल नहीं होगा, अगर फूल नहीं होगा तो घाटे का सौदा होगा। देखिए इधर पानी लग गया था तो पौधा थोड़ा सा डैमेज हो गया वो किनारे वाला। अब इधर देखिए कितना अच्छा लग रहा है। पौधा अगर अच्छा हो तो फूल भी अच्छा होगा। देखिए अब इसमें धीरे धीरे फूल पकड़ रहा है सब में। आप देख पा रहे होंगे आपको फूल कहीं कहीं है, पूरे में तो फूल नज़र नहीं आएगा, कहीं कहीं हुआ है। जो पौधा बड़ा हो गया था उसमें फूल आ गया है, कैमरे में दिखाई नहीं पड़ेगा, बड़ी गौर से देखना पड़ रहा है तब वो फूल नज़र आ रहा है। और 10 से 15 दिन में हमारी कटाई चालू हो जाएगी। तब वो कटाई का भी इसमें इसमें हम video डाल दिए हैं, आप देख ही पाए, देख लीजिएगा। ये पीछे से जो रोपे थे उसका पौधा है, देखिए छोटा है अभी, लेकिन बड़े पौधे में फूल हो गया। 10-15 दिन में कटाई हो जाएगी। फल भी अच्छे लग रहे हैं। पौधा अच्छा है तो जाना बुझा बात है कि फल अच्छे होंगे। देखिए ये फूल डेढ़ से दो के जी का प्रत्येक फूल आ गया है। देखिए आपको पौधा वही है। ये देखिए एक ही फूल अभी हम काट के आपको दिखा रहे हैं। डेढ़ से दो के जी का फूल एक फूल हो रहा है, लेकिन ये और बढ़ता। यह video आपको कैसा लगा दोस्तों कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। लाइक तथा सब्सक्राइब हमारे चैनल को ज़रूर करें। जय हिंद दोस्तों।